लोकतंत्र को सशक्त बनाने के लिए पत्रुका सम्हू सधेव जनता के समवाद और भागिदारी में विश्वास रखताया है। लोकतंत्र में सवतंत्र और निस्पक्ष चुनाव केवल सवच राजनीती की बुनियात पर जनता के साथ समवाद और भागिदारी से ही संभव है। द्वारा और चंता के लिए क्या रहेगी इसके बारे में जन एजन्डा मांगा गया था। कारेकर में आज हम बात करेंगे दाता रामगर्ड विधांसबाक श्रित्र सी विधायक विरेंद्र सिंग से। और पूछेंगे सवाल दस सुत्रिये जन एजन्डा कोडेकर। मैं हूँ रंजीत और आज हमारे साथ मौजूद है सीकर के दातारामगर्ड विधायक चोदरी विरेंद्र सिंग जी विरेंद्र सिंग जी आपका करेकर में स्वागत है। तो आज हम विधायक जी के जीवन से जुड़ी बातों पर इनसे जानकारी लेंगे। पहली बार आप विधायक बने हैं दातरामगर्ड से आपके पीता है, वो लंबे समय से यहाँ पे विधायक रहे हैं, तो एक प्रकार से वटवक्स यहाँ पे उन्हें ने खड़ा किया था, उसकी कोपल के रूप में आप यहाँ पे विधायक बने हैं, कैसा इसको मानते हैं मैंने बच्वन से देखा है कि चोधरी सहाब का जो दातराम के प्रती और जनता के प्रती यह था कि विकास के काम होने चीए, दूसरी बात उनकी सवदा आई कि आपस में लोग लड़े नहीं, भाहिचारे से रहे हैं, उसी मान सिता से मैं इस राजिन्टी माया और निशी र और सिमिस पोलिटिक्स में हैं, आपने इस से पहले भी कोई चुनाव जो रहतभी में सुरूबाद की ती, किस प्रकार से रहत बेचा बेचा हैं, जो चुनाव लड़ा है? मेरे सामने किसी निफोंन नहीं बरा वो उनके दिंधिवार जाओंगा उस सित्र के वाड़वाशिएंगा उसके बाद में में परदान बना था इस एक पूरस में सब सी चोटी उमर में था एक पूरस कंडेट होने के नाते Спасибо मैं सबसे चोटी उमर में, तीस साली उमर में परदाना बनाता, वो रास्तान में हाईस्ट वोटर से जिदने वाला परदान था, वो परदान दो जार से दो जार पांट रख परदान रहा, इसके बाद भी आपने कोई जो पंचाइती राद भी चुनाव लड़े हैं, या इसक तो आप इसको कैसे मानते हैं वो दोर एक अच्छा था या विदायक का जो जनता के वादे करते हैं उनको पूरा करने में प्रदान के रूप में आप ज्यादा इसको सक्च मानते थे हैं विदायक के रूप में अच्छा महनता हूं क्योंकि उस समय एक अकाल रात अकाल पड़ा था असोग जी गलोत की सरकार थी और अकाल रात को डोप टेल कराके जिस तरह के से मैंने वहाँ डवलिमेंट के काम क मेरे लिए संतोज रखते हैं मुझे अच्छा महसूज होता है कि मैंने वो इतने जवर्दस काम कराए उस 25 मिति में लोग आज भी याद करते हैं और उसी का नच्छीता है मेरे प्रधानकाल का कि मैं इतनी टफ फाइट के अंदर M.L.A. बन के आया हूँ उस दोरान आपने क्या-क्या कारव कर रहा हैं जिनने जनता याद रखेगी? मेरे समय में सब सी ज़धा रधी गनिपार शलयं खु़ीगी शिकर जिले में 500 में से 112 us high 15 5 की में लाजप जनी वे त हो जो आस सारी मिडिल के रूप में कान मंद हो चुकी यह कि मैंने इतनी गर्विस रखे मनाई जो आज चुलोप होगे गाउं में धानियों में आम आदमी राने लगा उसके इलावा जो जगड़े आपस में होते थे रास्ते के विवात वो सारे के सारे खतम होगे और सबस्देद और गुनोता की गर्विस रखें जो मनाई उससे जया हैं तो सबसी जदा सटकें कराती है तो मेरे कारकाल से शुरूबती और विदायक रहे हैं आप उस दोरान भी आप राजती में सकरे थे जंता यह जाते थे तो अब आप विदायक बनने के बाद जंता की बीड़े जाते हो तो लोगों के आप से ज़्यादा उपक्साय रहती है या पहले भी लोग इस प्रकार की समझें लेकर आपके पास आते थे आप उनके मादेम से उनका कुरेवाने का प्रियास करते थे अब शिद्धे आपके पास लोग आते हैं तो उस काम को कैसे करवाने का प्रियास कर रहे हैं पहले मैं बहुत छोटी उमर से इस एक तक और मैंने भुत चोटी उमर से लोगे साथ काम कराने सुछूंगा उनके मदद करना उनके लिए डवलोमेंट की बात करना उनके विकास की जो बात है थी उससे में भागे दारी मैंने पूरी नहीं भाई है तो राजनित्ती में चोद्री साब का लंबा कदरा है पार्टी के सर पर देखें परदेश इस तर पर देखें तो उनकी पैचान एक अलगी रही है चुनाओं में उनका आपको क्या कुछ फाइदा मिला या आप मैंनत करके चुनाओं में आप चुनाओं निकालने में पूर्ब रहे हाला कि मार्जन चोटा था लेकिन आपको जीत मेली हैं पहली बार आप विदाएक बने हैं तो इस जो चोद्री साब की भूमिका है चुनाओं में उसको कैसे मानते हैं आप दिशी रोब से चोधरी साथ की दूब में का है है और मैनत भी है दोनों चीज़ें थी मैंने दो साल से लगाता है मैं लगाता है इस सेतर में रहूँ मेरा खुद की पचान है सिर्फ मैं यू नहीं कि चोधी ट्राइट शेंजर के बेटा थोप दिया गया बेटा थोपा नहीं गया है वो इस सितर में रहा है इस सितर में लोगों भी इच में जूड़ा रहा है और दिशी रोब से बड़ा नाम है मदद सब कोई मिलेगा तो चोधरी साथ का बड़ा नाम था लोगों का आरोप ये भी रहता है कि वनसवाद को बड़ावा दिया जारहा है राजनिती में अपने बेटों को उतार देते हैं तो इसको आप कैसे मानते हैं कि वनसवाद में जो कारेकरता हुता है पार्टि का वो मैनत करता है, जösको और उसी घर में पढ़े हैं उनका उनीका खून है तो वह भावा हमारे अंदर रहेंगे अगर हमने आपका मुल देशे क्या रहा तो सेवा करने के लिए राजनिती में आए हैं इससे जब आप विदाएक बने इससे पहले आपको व्यापारी की प्रेश्ट मूमी आपकी रही है व्यापार वगिरा ऐसा कुछ किया आपने? जनता की सेवा करने के लिए शक्रिय रूप से राजनिती में आना ही एक अच्छा विकलब है या और कोई मादें भी है जिससे राजनता की सेवा की जा सकती है? और मादें भी हैं लोग करते हैं लेकिन ये तोड़ा सा आप डंक से कर पाते हो राजनिती में रहते हो तो आप जड़ा बेटर तरीके कर पाते हो समाज से वावाव रहोगे तो आपको अजार एडल्स रहेंगे आप उतना नहीं कर पाऊगे जितना विस्ति रूप से आप नहीं कर पाऊगे मैरा काम करने का तरीकाहा जो मेरी मानद़ी थी उसकर एक साल BGP की शासन काल में वह थी उस sonokा में वही उस्सी कौह काम किया। मुझे कहीं समझ जटन्हीया नहीं दोनों मुझे को जो काम करने वाला है उसको जो सरकार है उसका कोई वो नहीं होता काम मैनत करने वाला अपने काम आसानी से करवा लेता है यह जनता की सेवा करनी होती है जो जनता के जाहिज काम है वो आसानी से पूरे हो जाते हैं सरकार का इसमें कोई योगदान नहीं रहता ऐसी नहीं कैसे थे सरकार के योगदान आपका बता रहे हैं कि अच्छा कारेकार रहा आपका तो इस दोरान सबसे बड़ी उपलब्दी आप क्या मानते हैं प्रदान रहने के दोरान की मैंने वहाँ पे जो डॉबल्मेंट के काम कराया ना जो करमचारियों को सब को साथ लेके मेरे पे एक ये भी मावना लोगों की कि मैं दल्गत राजनिती में कम रहा मेरे जितने भी सर्पंद हैं मैंने ये काउंट नहीं किया कि विकास के लिए कि सर्पंद बीजेपी का है कि कॉंग्रेस का है हमारे बीजी बी क dispon मेरे 45 सरफंथे लेकिन में विकास के मामलें कभी भी यह नहीं सोचा कि सरफंश बीजी बे का तो उसे काम मुझे यह मतलब था कि इस काम में किया काम झरूर्जी है तो यह काम होना चाहिए नो सरफंश की क्सी भी हो हूँ तो इसलिए आज उसी वावना से मैंने काम के तो उसका नतिज़ा आपके सामने एक विधाय के रूप में हूँ